राद आया कि नरिंदर मोदी जी जो है जो प्राइम निस्टर इंडिया के वो जंगल में उनकी पिक्चर आ रही थी कि वाइड लाइफ जो है उसका उसमें वो गए थे प्रोमोट भी किया काफी उन्होंने और यह सारे चीजें तो होती है ना जब जाहर है आपको आपके पास आपके अकानमी ठीक हो हमारे जो अमीरिल मोमनीन ने उनको तो एशियन टाइगर का नाम दे दिया है टाइटल दे दिया है उनका वो वाकी है उनको नेटो की मेंबर्शिप मिल रही है इस वकत वो अमरीका वाइज उनसे पूछ के चलते हैं अगर देखा जाए तो यहाला त अचर्योंग है तो मैं समझता हूं कि क्या क्या करें की तफ़ा थक्यों कि उनकी नकली कर लो नहीं करते हैं बहुत को मो10 जी भारत के लिए अच्छे आम धो क्या है मैंने आपको कई दपा क Sax दंशिवा डिया में कई nationalist movement चली थी सारी मुंग बल गिरी है लेकिन एक ही movement आज खड़ी है जो मोदी साहब किया जो वो nationalist movement बनाई थी और उनोंने भारत को nationalism दिया है जो सबसे बड़ी बात है मैं समझता हूँ कि बहुत जरूरी होता तरक्की के लिए आपका confidence boost करना आपको nationalism देना आपको बताना कि आप दुनिया की एक काम यह अब तरीन कौम होगो उने दिया है हमारे हमें हमारे नौजवान मायूस है और भारती नौजवान दूसरी साइड पर वो nationalism उससे सर्चा उससे है और मैं कल पर सूँ मुझे मुझे भारती ambassador जो यहां पर Washington DC में उनकी speech सुने का मौका मिला आँखें खोल देने वाली उन्होंने बातें की उन्होंने का कि हर साल institute of technology जो हर साल एक निया institute बनाया जाता है भारत में हर दो गंटे बाद एक निया college बनता है उन्होंने बताया जिस तरीके से हम तरकी कर रहे हैं मेरे ख्याल में वो जो आईसे उनके जो four fathers हैं भारत के जो recent four fathers हैं जो फिछले मैं समझता हूँ और दो चीजों पर मैं बड़ा inspired हूँ कि बड़े short period में अंदर रोनेत रखी बड़े short period में अपनी आँकों से देगा सारा कुछ नाइटीन 85 के बाद सारा 85 के बाद सारा 86 के बाद लेकिन nationalism लोगों के मैंने किरदार देखे हैं किरदार साजी हमने तो छोड़ दी ना अपने तो फिर वह अपलंदर बासी लोग हैं खैराद पर चलने वाली काउम हैं सर हमारे सर लोगों का ये भी ख्याल है बहुत से लोगों का कहना है कि जी बलके इमरान खान साब ने भी ये कहा है कि जी जब अगर उनकी गवर्मेंट आ गई तो फिर दुबारा से जो overseas पाकिस्तानी हैं वह बहार से डॉलर है गलत बात है गलत बात है दिसमे बात बताना चाहlenे का मैं खुद overseas पाकिस्तन हुए लेकिन हमें तो माड़ी दे दिए एंहें उनों अन्हों कि सर्फ । को पिक कि है आप नगे तक्रीर नहीं सुनी हो जाज्थ जब भी highway बात करते हैंथ फाक्तर जो हमें पैसे देंगे चलाएंगे मेरे जैसे जो ऑने स्कीइल रिमें लोग है नुझ मार कर के yan titles ने भी जब थो पाका सब बच्राइड पराट गैं जब गीधिधा की लोग्ट अल इसट आए चली उनको तो उनोंने माफी दे दी है अब मैं यह कहूंगा है संब लोग अपने मावाप को पैसे बीज़ते आपको थोड़ी बेच तिस कि सबसे पहले आपने जूते मार के महां से निकाला कोई स्किल्स आपने दी नहीं हम टैक्सियों में बार्डर क्रास करकर करकर के पहुंच दे हम कौन सी डिग्रियां लेकि आए भार्तियों की तरह हमारा कौन सा इंडियन इंसीटूट अप्नालोगी है हमारी तो हुआ छे डि लेटर नहीं लेख सकता था यह स्टेंडर्स आप मुझे यह बताएं आपके हालात क्या है कितने इंगलेश चैनल है पाकसान के अंदर एक भी नहीं है यह जो आक स्पोर्ट से पढ़ के गया है उसको भी ट्वीट करनी पढ़ती है तो उर्दू में करता है तो फिर वही वही वह उर्दू पढ़ने वाले जब आते हैं यहां पर डाक्टर तो उनके अलाद क्या होते हैं जो कहता है कि हां मेरे पास प्लान है किसी के पास प्लान नहीं प्लान क्या है वर्वर्षीज पाकिस्तानी से आगे पैसे लगाएंगे प्राप्टी हमारी कबजे कर गया जूते मारमार के हमें नकाला वहां से आप अब हमारे पैसों पी नजड़ है अब हमारे रटायर पेंट पैकेज्जों पे नजड़ है आपकी अब हमने जो सारी सिंदगी किया मुझे यह बसा क्यों क्यों निकलता बंदा अपना मुलग चोड़ के देखे न पहले तो आपने हमें पहले तो आपने हमें दिखाया कि आए पाकस्तान का मतलब कि आए जी इसलाम दे आपको फिर जूते मारे उपर से में भारत से बुला के कठा करके आपको टू नेशन जब कठे होगे फिर जूते मारे निकाला वहां से अपने बचे लंदन ले गए उपड़ाने के लिए डाका मारने आते हो डाका मार के फिर वापस चले चले जाते हो अब यहां पर स्कून से आगे बैठे हैं अब फिर भी तुम्हें यह पसंद नहीं है अब फिर हमारा गिर भी यहां से पैसे नगी है। इनको यह बता तो एक एक डालर एक एक पॉंड के साथ बद दौाएं भी जाती हैं बद दौाएं भी जाती हैं किसी के पास ने हमारे खून-पसीने की कमाई है जिस पर यह जिसको यह लंदन ले जाते हैं अपने बचों की टुशन फीस ने यह आपके जितनी रूलिंग जिसकी वैल्यू कोई नहीं है आप मुझे यह मेरे आपसे क्वेस्टिन अकेले करेंड बता दें तो रमजान से पहले क्या था आज क्या है विल्कुल कोई कंट्रोल नहीं है और सार इस घीरत दोस्ट को हैं वो सारे हम उम्रत करने जाएंगे साथी रेपिया सार छे सो फिरान्ट के थे और उसके उप्र एक हंगामा मज गया किसे पहले साकिम निसार साब हर जगाए फिर नजर आते फिरान कांई साकिम निसार साफ अ हर जगाए होते ऑफ्रोंनीन के साथ किसी वու कोई इतराज नहीं और वह क्याकी किया वहां गल्डन जुबली आइन के लिए आया और मुझे बताया गया था यहां स्यासी बाते नहीं होगी और जो हुई है मैं उनसे अग्री नहीं करता हूं लेकिन क्या करें वो पाइटी भी वो लाजले भी हैं अंदर से सपोर्ट भी हासल है उनके ट्वीटर ग्रूप भी बहुत स्टॉंग ह हैं उनके टिक टाक वाले भी बहुत स्टॉंग हैं फिर उनका उनका वो अंडे दे बचे दे जिसका मर्जी जिसके पीछे पढ़ जाए वो क्या फरक पड़ता है लेकिन यह के मेरे ख्याल मुझे जाना नहीं चाहिए था मेरी जाती तो राई यही है लेकिन चले जाके लेक के पीछे पड़ जाएंगे इनका क्या है लेकिन आर्जू मेरे ख्याल में जो इस वक्त आपके मसाइल आगे फ्यूचर में बढ़ेंगे इरान के वज़ा से आपकी कुछ वैल्यू थी लेकिन साओधी रेबिया के उनके रेलेशन्शिप ठीक हो रहे हैं अब तो वहां से भ प्याले गौादर की वज़ा से आपकी वो कदर करता था अब वो सकता है इरानी पोर्टे वो इस्तमाल कर लिया करें उनका भी इंफ्लूंस बढ़ रहा है तो आपका कोई मुझे ताबनाक नजर नहीं आ रहा है और दूसरा किसी के पास आज तक मैं यह समझता हूँ दुख का बढ़ाओंगा मैं कारोबार बढ़ा दूँगा मैं इंफ्रमेशन टेकनालोजी मैं आइटिफिशल इंटेलिजनस बचों को सिखाऊँगा किसी के मुझ सरी निकला अपने बचे बढ़ दें समके बार आपके बच्चों पर उनकी आपके बच्चों को कहते जेलों में जा क्या कोई नई मीटिंग चल रही है साओधी रफ से कुछ मांगने कर आदा है आप ने मांगने कर नहीं आपने बिल्कुल ठीक कहा है आर्जू दर हकीकत साओधी अरेबिया का पूरा सेटप चेंज हो रहा है अमेरिकन ग्रूप को छोड़के वो रशियन और चैनिस क्योंकि अगले दिन हिस्टी का सबसे पहली दफाई यह हुआ है जंदा में इस वकत रशियन वार प्लेन जो है शिप कैरियर वो इस वकत डाक्ट है पहली दफाई हिस्टी में यह हुआ है कि रशियन शिप जो है मिल्ट्री शिप वार शिप वो जंदा सी पोर्ट के उपर खड़ा है और इसी तनाजर के साथ मिया साथ जाएंगे अपनी नई शराय नई इंस्ट्रक्शन लेंगे वहां से पारकस्तान के मुस्तक्बिल के लिए कि चाइना और अब रश्या के साथ आगे डील किस तरह करना है क्यूंकि अमरीका जो है वो चरह मर्दे बिबार था पहले आगे वाइट हाउस है तो वो वाइट हाउस से बैट किस तरह लैटरों के उपर साइन कर देते हैं तो अमेरिका में भी खड़े होते हैं पाकिस्तान में पहले नहीं थे दो धाई साल में खड़े बने ना देखें जबार भाग गया चोड़के वो रश्या से तेल ले रहा ह फ्रांस आज चैना में बैठा है यूर्पियन यूनियर वहां बैठा है ब्राजिल भाग गया है चैना के दाद आपके कौन सा मुलक बचा कोई भी नी बचा सारे भाग गये अब मैं यह आपको बलके एक और बताना चाहता हूँ सबसे बड़ी बात जो इसमें अमरीका में क्योंकि इनका सबसे बड़ा हमेशा यह कहते थे इसराइल की हम सपोर्ट करेंगे अनकंडिशनल सपोर्ट कि चाहे जो मर्जी इसराइल करे हम उसके साथ कड़ें आज उसकी भी निकला यह रिपोर्ट इनके वो पेपरों में लीक हुई जो पेंटा गान की देखें और किसी कि कोई कोई परशाणी नहीं फिकर नहीं है उसमें रिपोर्ट में यह लिखा है कि इस वक्त जो बीबी नितनियाहू के खलाफ वह जलूस निकल रहे हैं जुडिशल रिफाम पे वो मुसाद फंड कर रही है और अमेरिका फंड कर रही है और दूसरी खबर यह निकलाई है क इनोंने अंदर अपने बाहर लोगों को कहते हैं कि युकरेन जीत रहा है अंदर खुद कहरें उसको उसके बार भी मिजाली खतम हो गया है फिर उसके बाद इस हम रिपोर्टमें लिखा कि एजिप जो है वो भी असलार companies बैच रहे हैं तरकी भी असलारका को बैच रहे है त सब नहीं अगले जब बैठावा तो भारत के अमबेज़ने साब कहा रहे थे कि हर जो सीओ जहां नहीं भी उनकी बोड में एक दो सीओ एक दो बोर्ड मेंबर इंडियन होना ज़रूरी है क्योंकि उस से उस कंपनी की प्रस्टीज बढ़ जाती है यह हालात है तो फिर अपने गोने मियां जो है वो क्या नशे में कहीं फिर रहे हैं किसी कोने में बैठे होंगी इंटलेक्ट भी और सोच नहीं बन करती है पता नहीं क्या बाद है को ऐसी नजर लगी सब्सक्राइब तंबर यारा हुआ उसके बाद उठे ही नहीं है पता नि क्या बाद है सो गेंशाले हां उसके बाद से और ज्यादा खराब से खराब होने लेकिन लास्ट में मैं यह पुछना चाहूंगी आपसे के मीटिंग के बाद से कुछ इ हैं आज भी बन्नू में कह रहे हैं के तीन जैशत गर्डब कर इनके